अनुपमा की किस घलती पर फूटा अनुच कपाड़या का गुस्सा जी हाँ क्या है पूरी अपडेट आईए आपको बताते हैं इस वीडियो में नमस्कार आप सभी का स्वागत है फीफा फूस टीवी पर अगर आपने मारे चानल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो 5 स्टार होटल की मालकिन बनने जा रही है अनुपमा के पिछले एपिसोड में हम देख चुके हैं वह अब अपनी जिंदगी के दो बड़े सपने पूरे करने वाली है वह फ्लाइट से मुंबई जाने के लिए बेकरार है लेकिन इसके बीच एक बड़ी गड़बड सामने आने वाली है जी आपको बता दे आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि अनुपमा की एक गलती के कारण उनकी फ्लाइट मिस हो जाती है जिसके बाद अनुच कपाडिया का उन पर गुस्सा जताने वाले हैं दरसल सीन सामने आता है कि अनुपमा अपने विस्तर पर सो र और तुम लेट हो अनुपमा हडबढाती है और अगली फ्लाइट पकड़ने के लिए जल्दी से बिस्तर छोड़ती है और गिर जाती है लेकिन अगले इपल अनुपमा की नीद खुलती है और वह राहत की सास लेती है कि ये एक सपना है आपको बता दे कि अनुपमा अपनी फ्लाइट को लेकर एकसाइटेड है लेकिन उसके कई सवाल भी है जिसे लेकर बापुजी किंजल पाखी और समर मिलकर अनुपमा का होसला बढ़ाएंगे किंजल अनुपमा को फ्लाइट के बारे में जानकारी देगी साथ ही ये भी बताएगी कि उसे फ्लाइट में खाना ले जाने की जरुरत नहीं होगी अनुपमा को जाने से रोकने के लिए परितोश अब अनुपमा से नहीं बलकि किंजल और समर से बहस करेगा वह आखे बंद करके वनराज के साथ खड़ा दिखेगा लेकिन किंजल उसे आइना दिखा कर उसकी बोलती बंद करेगी समर भी प्यार भरी निगाओं से अनुज को देख रही है तो कुछ में अनुज उसे प्यार से सोते हुए देख रहा है अनुपमा और अनुज एक दूसरे से बाते करते भी दिख रहे हैं वहीं एक तस्वीर में एक्साइट अनुपमा अपना बॉरिंग पास दिखा रही है जैसे ही फ्लाइट एमदाबाद से मुंबई के लिए उडान भरेगी अनुपमा काफी एक्साइट हो जाएंगी अपनी जिंदेगी की पहली फ्लाइट को अनुपमा काफी एंजॉय करेंग आप सभी कितने एक्साइट है इस एपिसोड के लिए हमें ज़रूर बताएगा कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके और आप अनुपमा की इस नई उडान के लिए कितने खुश हैं बता दीजे कॉमेंट सेक्शन में और देख तरे फीफा पूस टीवी इसी तरीकी की झाले